अच्छा जी, ये लेटेस्ट अटैम्प्ट में सवाल आया था एक I S thirty eight का, तो कुछ बच्चों के दिल में ख्वाहिश होगी कि इसको भी डिस्कस कर लें। उस ख्वाहिश का अभी तक उन्होंने इजहार तो नहीं किया मेरे से, लेकिन आ, दिल को दिल से राह होती है, इसलिए क्वेश्चन नंबर टू, दो नहीं नहीं टू नहीं, लेटेस्ट अटैम्प्ट में ये क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर टू ही था, ठीक है, सितंबर 2022 का question number two, question two. Following transactions pertain to Sphere Limited for the year ended तीस जून दो हज़ार बाईस। और यकम जुलाई दो हज़ार इक्कीस साल के पहले दिन S L acquired licence against cash consideration. ये कैमरा थोड़ा सा दूर हो जाए, आप लोगों के लगे ऊपर ही चढ़ गए हैं। और यकम जुलाई दो हज़ार इक्कीस S L acquired licence against cash consideration of fifty million. कितने पैसे दिए हैं? Fifty million. S L incurred cost of three million which include refundable taxes of one million for transferring the title. Title अपने नाम ट्रांसफ़र किया है, तो इनटेंजिबल डेबिट कर दें फिफ्टी टू से, रिसीवेबल डेबिट कर दें वन से और कैश क्रेडिट कर दें फिफ्टी थ्री से। रिफंडेबल टैक्सेस को एसेट की कॉस्ट का पार्ट नहीं बनाना और ट्रांसफ़र फी को एसेट की कॉस्ट का पार्ट बनाना है। एग्रीड? चलें आगे। The licence is valid for five years. Licence valid है फाइव ईयर्स के लिए, लेकिन ये रिन्यूएबल है हर पाँच साल बाद एट अ अच्छी खासी कॉस्ट ऑफ चालीस मिलियन। पचास चालीस के मुकाबले में, चालीस पचास के मुकाबले में अच्छी खासी कॉस्ट है। हमारी इंटेंशन है एवरी फाइव ईयर्स, हर पाँच साल बाद रिन्यूअल होगी, ये लाइसेंस में लिखा हुआ है। S L intends to renew the licence once. हमारी नीयत है कि इसको एक ही दफ़ा रिन्यू करवाएंगे और फिर इंशाल्लाह दस साल के एंड पे इसको बेच देंगे। हमारी नीयत भाड़ में गई। हमारी नीयत नहीं देखनी होती स्टैंडर्ड में। स्टैंडर्ड में डिसाइडिंग फैक्टर हमारी नीयत नहीं है। स्टैंडर्ड के अंदर डिसाइडिंग फैक्टर है कि रिन्यूअल कॉस्ट मिनिमल है या नहीं, क्योंकि सर्कमस्टांसेस पाँच साल में बदल सकते हैं, हमारी नीयत भी बदल सकती है। हम कहें इंटेंजिबल की हमें ज़रूरत ही नहीं, इसलिए रिन्यूअल को फ़ारग करें। रीज़न लिख के आएंगे पेपर में, the renewal cost is significant, that's why मैंने रिन्यूअल पीरियड को इग्नोर किया। महंगी रिन्यूअल में मैंने कहा था रिन्यूअल पीरियड को इग्नोर करना है, सवाल की बातों में नहीं आना। इस तरह का ना मैंने आपको एक सवाल कराया था, लिख लें, क्वेश्चन बैंक का क्वेश्चन सेवन, क्वेश्चन बैंक का क्वेश्चन सेवन करवाया था आपको जीब्रा लिमिटेड वाला, उसमें एज it is इसको आई के अपने कॉपी पेस्ट करके सवाल डाला है वहां से, वहां भी इसी तरह की लाइन लिखी हुई थी। अच्छा, इसलिए प्लीज़ लाइफ की डिस्कशन बताएं, लाइफ कितने साल हो गई? पाँच। S L estimates as residual value of this licence would be बारह million and now million at the end of five years and ten years respectively. Residual value बारह मिलियन है और नौ मिलियन है। अच्छा, इसकी कोई एक्टिव मार्केट वगैरह है लाइसेंस की? S L acquired a licence against cash consideration of fifty, S L incurred cost of इतने, the licence is valid for five years but is renewable every five years, S L intends to renew the licence, S L estimates residual value will be इतने। अब आप क्या लेंगे, रेजिडुअल वैल्यू ले लेंगे या नहीं लेंगे? ज़रा सोच के बताएं, रेजिडुअल वैल्यू ले लेंगे या नहीं लेंगे?
अम, देखें थ्योरी का सवाल है, दोनों तरफ डिस्कशन हो सकती है। एक डिस्कशन तो ये हो सकती है कि if there is an active market और वहाँ से फिर आपने अब रेजिडुअल वैल्यू ली है तो फिर तो हम इसको ले लेते हैं, एंड इफ द या कमिटमेंट बाय थर्ड पार्टी तो फिर तो ले लें। जी अब्दुल्ला, ये, ये लोग नहीं जा रहे हैं, क्या करूँ, क्या कर सकते जाओ, पता नहीं अब क्या बने। अच्छा, एक ये बात हो गई। और दूसरी बात, if there is no active market, अगर एक्टिव मार्केट है तो ले लेते हैं, नहीं है तो नहीं लेते। तो थ्योरी के सवाल में तो मेरे ख्याल से ओपन बात है, दोनों बातें लिख के आ सकते हैं आप, कोई मसला नहीं। उसने देखें क्या लिखा हुआ है आई कैप ने इस बारे में। The useful life of license is restricted to 5 years as renewal cost is significant, which should be considered as separate intangible. वो तो जब खरीदेंगे तब सेपरेट इंटेंजिबल होगा ना 40 मिलियन का। The residual value of license at end of 5 years is zero because there is no commitment by third party to purchase and there is no active market for the license. तो वो assumption उस साइड पे लेके गया। लेकिन मैं अगेन कह रहा हूँ कि थ्योरी का सवाल है, हम दूसरी साइड पे भी assumption लेके जा सकते हैं। हम लिख सकते हैं assuming this residual value is from active market, तो फिर मैं इसे कैलकुलेशन में ले लूँगा। थ्योरी के सवाल में दोनों बातें हो सकती हैं। ओके, अच्छा नेक्स्ट जी। अ, अच्छा अगला बात है, अगर लेनी भी है तो 12 मिलियन वाली लेनी है या 9 मिलियन वाली लेनी है? 12 वाली, 9 मिलियन वाली तो इन एनी केस नहीं लेनी। अच्छा, अब अगर आई के वाले सोल्यूशन पे रहें तो अमोर्टाइजेशन निकलवा दें मुझे, अमोर्टाइजेशन निकलवा दें मुझे। कैलकुलेटर पकड़ें, डेट ऑफ परचेज ढूंढनी पड़ेगी ना यार। डेट ऑफ परचेज यकम जुलाई 2021, हमारा ईयर एंड 30 जून 22, पूरे साल की अमोर्टाइजेशन निकलेगी। 52 को डिवाइड कर दें 5 से, अमोर्टाइजेशन डेबिट और accumulated amortisation credit, 50 divided by 52 divided by 5 ji 10.4। अब जो सारा ये पेपर में सोचा है इसको हम लिखेंगे कैसे? License falls under the definition of intangible and falls under the scope of IAS 38. The purchase cost and transfer fee will be capitalized as a part of cost of asset, which is 52. However, refundable taxes will be recorded as a receivable. यही एंट्री को बस अंग्रेजी में पढ़ना है। Further, the life will be taken as 5 years because renewal is at not minimal cost, yeah, is at significant cost. Therefore, SOCI will show an amortization of rupees 10.4 million if I assume, yeah, assuming that the residual value is not from active market or from any third party. आगे जी, ऑन यकम जुलाई 2021, SL decided to develop a website. किसी ने ये नोट किया था? डिसीजन हुआ डेवलप करने का और इंटरनली जनरेट इनिशिएट शुरू हुआ है यकम सितंबर को। तो यकम जुलाई में डिसीजन हुआ था। वैसे ही बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बैठे हुए थे, उन्होंने कहा यार कोई वेबसाइट ना बनाइए। हाँ यार बना, बना लो यार, हद होगी, ऐसी चार आदमी बैठे हैं, वेबसाइट बनाओ। ऑन यकम जुलाई 2021 SL decided to develop a website for advertising and promotion of its products.
ये लाइन बम्बास्टिक किस्म की है, अभी ये लाइन मैं दोबारा आके ज़रा पढ़ूंगा, ये है क्या। SL believes that website would enhance the brand value of products and would also be used for providing general information about SL to public. अब बताएं ये वेबसाइट एक्सटर्नल यूज़ के लिए है, इंटरनल यूज़ के लिए? एक्सटर्नल लोग इसको एक्सेस करेंगे या मैनेजमेंट ने अपने लिए बनाई है? एक्सटर्नल यूज़ के लिए। ऑन यकम सितंबर 21 SL internally initiated the development. अब हमने साइंसदानों को बिठा के डेवलपमेंट शुरू भी कर दिया माशाल्लाह, विच वॉज कंप्लीटेड ऑन इकतीस जनवरी बाईस। इकतीस जनवरी बाईस को अल्हम्दुलिल्लाह डेवलपमेंट हमारी कंप्लीट हो गई है। अ, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, कितने महीने लगे हैं? पाँच, मैं गिन देता हूँ, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, पाँच महीने में डेवलपमेंट कंप्लीट हो गई है। साइंसदानों के लिए दरवाज़ा खोला था हमने यकम सितंबर 2021 को और उनको इकतीस जनवरी को चोगे उनसे उतार के उनको रवाना कर दिया। Directly attributable cost, uh, for developing the website are as follows. दो मिलियन उसकी प्लानिंग फेज के अंदर हुई है, जो सितंबर में हुई थी प्लानिंग पहले महीने में। फिर सात मिलियन वेब सर्वर एक्वायर किए हैं। भाईजान ये टेंजेबल होता है, ये टेंजेबल होता है, इस पे I S सोलह लगेगा। टेंजेबल के स्पेलिंग भी गलत लिख दी है मैंने, इस पे I S सोलह लगेगा। वेब सर्वर आपने एक्वायर किया अक्टूबर 2021 में, इसकी डेप्रिसिएशन की डिस्कशन भी हो सकती थी, आ, लेकिन अभी सवाल के अंदर जो है वो इसकी लाइफ अवेलेबल नहीं है। Rupees three million for content development, नवंबर और दिसंबर, नवंबर और दिसंबर के अंदर कंटेंट डेवलपमेंट हुआ वेबसाइट का, और one million annual website hosting fees. भाईजान जब चीज़ एनुअल है तो ये तो है ही खर्चा, तो इसकी तो डिस्कशन ही नहीं करनी कैपिटलाइज होगा या नहीं। अगर सवाल में ये लाइन ना लिखी होती जो मैं मिटा रहा हूं, तो ये चीज़ एक्सपेंस में जानी थी, ये पहला बुलेट एक्सपेंस में जाना था, तीसरा बुलेट कैपिटलाइज होना था और दूसरा बुलेट कैपिटलाइज होना था I S सोलह में, और पहला बुलेट एक्सपेंस में जाना था और तीसरा बुलेट कैपिटलाइज होना था। अभी मेरे पास टाइम नहीं है, अगर मेरे पास टाइम होता तो मैं आपको I S thirty eight खोल के दिखाता और उसमें मैं S I C thirty two में जाता और S I C thirty two में जाकर मैं आपको ये दिखाता कि प्लानिंग फेज़ के ख़र्चे को हम जो है वो एक्सपेंस, मेरे पास टाइम है गालिबन, हम पहुंच गए इधर है। प्लानिंग फेज़ के ख़र्चे को एक्सपेंस में डालते हैं और कंटेंट डेवलपमेंट के साथ क्या सलूक किया जाता है, I S thirty eight के मुताबिक इसको कैपिटलाइज किया जाता है। ये सारी डिस्कशन थी। अनलकीली हमारी वेबसाइट जो है वो वेबसाइट सिर्फ इस मकसद से है कि प्रमोशन करें। इन सारी बातों को भाड़ में डालें, प्लानिंग फेज़ भाड़ में गई, डेवलपमेंट फेज़ भाड़ में गई, application, graphical development, design, content development भाड़ में गया, सब फारग करें, क्योंकि हमारे जो कॉन्सेप्ट आई कैप ने टेस्ट किया था वो ये वाला पैरा टेस्ट किया था। If a website is developed solely for promoting its own products then entity will not be able to demonstrate how it will generate benefits. ये एक एडवर्टाइजमेंट टाइप के लिए वेबसाइट बनी है सिर्फ। All expenditure on such website should be recorded as an expense. सारा का सारा खर्चा एक्सपेंस में जाएगा, चाहे अच्छी वाली डेवलपमेंट ही क्यों ना हो, ये भी एक्सपेंस में जाएगी। अगर मेरे पास टाइम होता तो मैं दिखाता, दिखा दिया। ओके, कितने किधर है सितंबर 2022 टाइम, इसलिए इसको भी कैपिटलाइज काट के मैं किस में डाल रहा हूँ, एक्सपेंस में। एनुअल वेब होस्टिंग, ये जी उसने इंट्रो का कॉन्सेप्ट टेस्ट किया था। एनुअल वेब होस्टिंग, ये कॉन्सेप्ट आप कर चुके हैं I F R S 15 में रेवेन्यू कमाने वाले के एंगल से। अगर एक बंदा हमें वेब होस्टिंग करके दे रहा हो तो वो हमें सर्विस दे रहा होगा, तो वो हमें सर्विस दे रहा होगा, वो रेवेन्यू रिकॉर्ड कर रहा होगा over time. Web hosting, web hosting ये होती है कि वो अपना प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं जिससे हमारी वेबसाइट सारे लोग लेते हैं। एनुअल वेब होस्टिंग, हर साल की फीस देते हैं, और हमारी नज़र में ये खर्चा है, उसकी नज़र में ये I F R S 15 लगेगा और ये इनकम होगी। लेकिन फिलहाल मैं हमारी बात कर रहा हूँ। ऑन यकम, अ, यकम, अ, sorry, rupees 1 million for annual website hosting valid till 31 January, paid on यकम जनवरी। यकम जनवरी 22 को जिस वक्त हमने वेब होस्टिंग की पेमेंट की होगी तो इंट्रो की क्लास में टीचर बताते थे एंट्री करो prepaid debit cash credit. जज्बाती होकर खर्चा बुक ना करो क्योंकि इस खर्चे ने एक साल का फ़ायदा देना है। प्रीपेड डेबिट कैश क्रेडिट, ये सारी डिस्कशन I S 38 की नहीं आपसे करा। जब यकम, अ, पेड इन जनवरी वैलिड टिल 31 जनवरी, हाँ, इसको फिर ऐसा कर लेते हैं कि ये एक साल की है ना, तो वैलिड टिल 31 जनवरी है, तो पेड इन जनवरी उसने लिखा हुआ है, तो हो सकता है इन जनवरी से मुराद एंड ऑफ जनवरी हो, तो जनवरी के एंड पे चलें समझ लें, जनवरी के एंड पे मैंने ये प्री पेमेंट पे कर दी। अगला सवाल मेरा ये, इसने फ़ायदा अगले साल 31 जनवरी तक देना है, तो फिर इसके लिए पीरियड कौन सा होगा एनुअल? एनुअल पीरियड क्या बनेगा जिसके लिए हमने ये वेब होस्टिंग करवाई है? यकम फरवरी 22 से बोलें बोलें 31 जनवरी 23, ये एनुअल पीरियड बनेगा ना। एंडिंग डेट उसने बता दी, एक बंदा साल साल बाद मर गया, मरने की डेट बता दें और ये बताए साल जिंदा रहा, तो फिर पैदा कब हुआ था? यकम फरवरी को। तो एनुअल होस्टिंग है यकम फरवरी को। सर यकम फरवरी से क्यों हमने एनुअल होस्टिंग बाय की? इसलिए कि इकतीस जनवरी को हमने साइंसदानों को निकाल दिया था और यकम जनवरी से हमने वेबसाइट इस्तेमाल, यकम फरवरी से हमने वेबसाइट इस्तेमाल करना शुरू कर दी थी। तो अब एनुअल होस्टिंग की पेमेंट की एंट्री हो गई prepaid debit cash credit, payment हो गई जनवरी में। अब जब ईयर एंड आएगा, ईयर एंड, तो ईयर एंड पे खड़े होके जनवरी एंड में मैंने ये किया, तीस जून पे खड़े होकर मैं क्या करूंगा, इसमें से थोड़ा सा क्या बनाऊंगा, एक्सपेंस बनाऊंगा। एक अगर खर्चा है बारह महीने का तो मुझे दे दो पांच महीने का। बोलें जी, ओ बोल दो तुसी कर घरां चों बैठ के कैलकुलेटर नहीं फड़िया था, बोलो, ये लोग नहीं बोल रहे। Zero point four two, zero point four two मेरा खर्चा हो जाएगा। That is a concept of intro और F one, whatever you can say. जैसे रेंट एक्सपेंस होता है, मैं पूरे साल का किराया एडवांस में दे दूं तो खर्चा भी बुक करूंगा या थोड़ा सा प्रीपेड होगा? थोड़ा सा प्रीपेड होगा। मैंने चार मोबाइल के कार्ड खरीदे, एक इस्तेमाल कर लिया, तीन अभी तक दराज में पड़े हुए हैं, तो खर्चे में एक कार्ड जाएगा और बाकी तीन प्रीपेड एडवांस पेमेंट।
ये वेबसाइट
हाँ
इसका क्या सर ये इसका पिछला सवाल नहीं है
किधर है, कहाँ लिखा कहाँ हुआ है?
ये इसमें नहीं है सर ये पास पेपर में है
ठीक है ठीक है, इसी के साथ
सर किसी ऐसा
मैं पूछ लेता हूँ आपसे। अच्छा रजिस्टरिंग, हाँ हाँ, अच्छा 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 अच्छा, वो कौन सा पॉइंट है,
वेबसाइट सर्च सर्विस करना होगा।
कि-, किधर आ रहा है, किधर आ रहा है? ये वाला ना, ये ऑपरेशनल फेज का खर्चा है, इसको एक्सपेंस में डालना है, बिल्कुल एक्सपेंस में डालना है, बिल्कुल एक्सपेंस में डालना है। मैं भी यही कह रहा हूँ, registering website with search engine, ये तो हमारा है ही नहीं खर्चा इस वक्त। वेबसाइट को सर्च इंजन से, सर्च इंजन होता है गूगल वालों को पैसे देना, ये भी गूगल वालों को एनुअल फीस टाइप देते होंगे, लेकिन ये रजिस्टरिंग वेबसाइट विद सर्वर नहीं है। ये क्या है? ये एनुअल होस्टिंग है। एनुअल होस्टिंग का ये मतलब है कि हमारा डाटा कहीं जाके सेव होगा और फिर लोग उसको इजीली एक्सेस करेंगे। इन सारी बातों को बाहर में डालो, ये खर्चे ने फ़ायदा कितना अरसा देना है? एक साल। और हमारे सवाल में कितना अरसा फ़ायदा दे दिया है? पाँच साल। अच्छा, एक और चीज़ आपके जहन में आ सकती थी, वाइल्ड थॉट तो जहन में आ सकती है कि वेब सर्वर एक टेंजेबल है, टेंजेबल इनटेंजेबल को बनाने में हेल्प कर रहा है। तो अगर वेब सर्वर की लाइफ दी होती दस साल, तो वेब सर्वर को डिवाइड करते दस से और मल्टीप्लाई करते सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी से, ताकि वेब सर्वर की इतने महीने की डेप्रिसिएशन वेबसाइट की कॉस्ट में कैपिटलाइज की जाती। अल्लाह का शुक्र है उसने वेब सर्वर की लाइफ नहीं दी थी, वरना हमने ये चक्कर भी खुदा ना खास्ता पेपर में कराना था। ये चक्कर इसलिए नहीं करना था कि जब वेबसाइट ही एक्सपेंस में जा रही है तो फिर वेबसाइट के हार्डवेयर यूज होने वालों की अमोर्टाइजेशन या डेप्रिसिएशन भी कैपिटलाइज नहीं होगी। तो वेब सर्वर की डेप्रीसिएशन क्यों नहीं कैपिटलाइज होगी in the cost of intangible? क्योंकि वेबसाइट खुद ही कहां जा रही है? एक्सपेंसेस में जा रही है। ओके, पढ़ें। As per IAS 38, 5 million for planning and content development should be expensed out because website is developed primarily for promoting and advertising products and services, and SL will not be able to demonstrate how it will generate economic benefits. 7 million incurred for acquisition of web server should be capitalized under PP and depreciated over useful life. Web hosting cost of 0.42 should be charged to P&L and remaining 5.58 will be recorded as a prepayment in balance sheet. देखते हैं कहानी कैसे खींचता है वो। इसको पी एंड एल में ले जाओ तो बाकी को प्रीपेड में ले जाओ। सर ये तो इम्प्लाइड था, ये तो उसको पता ही होगा, उसको पता होगा, लेकिन आपने उसको बताना है कि आपको पता है। तो ये पी एंड एल में चला गया और बाकी कहाँ चला गया? प्री पेमेंट में चला गया। चलो यार बस इतनी सी बात करनी थी। क्लोज करो, क्लोज करो।